नमस्कार, मनसुखान दिन भर की खबरों में सत्य पहरी नज़रावते हैं आज रूखे सबाचारों पर देवियांशने निकाली मज़िदात अच्वागुक्तर रेली नधं से नधां से वोख करेंगे फ्रांसे कदिया नारत दुर्गाकालावनी में कॉंप्रिस की चंसभा मेहंगाई पर भाज़ुपा पुखेने का परियास जाती के आथार पर नहीं विकास की आथार पर देवोर चंसभा में बूलें डॉक्तर राम प्रता चौद्री मिरोध कुमार की धर्मपद्नी डटी चुनाव प्रचार में कायज़ौन के साथ थास को बड़ा कर अब समचार विस्तार से एक तरफ जहां जिला प्रिश्यात अन्वितान सभा चुनाओं के लिकर व्यवस्ता बनाने में चुटा है जिला निर्वाचन अधिकारी मत्ताम प्रतिशक बठाने के लिए परियास क्या है। झाल झाल बोटा में जालो रे वाई शालो पूता में रावर जो झालो रे बाई बोटा में जालो रे भाई इस क्रम में जो दिभ्यांगा मत्ताता हुमारी है उनकी लिए हमने कारिकरमाई गिपिया है वे भी एक तो मद्दाता सुची में अपना नाम जोड़ी और जिकका नाम जोड़ा रहा है वो भी निर्वाचन में हुशता लिए उस जागरुक तक लिए आज हमें रहने के ताली है और इसके माज़र से पुशिश कर रहे हैं कि हम प्रिया जो पत्दाता हैं इनको हम समय निकालकर इस बड़े लोग तंतर में साथ इसमर को मत्तान जुरूर करने जाएं और आज जो इस कारिकरम में आज जिला निवरतन हदिकारी द्वारा जो कारिकरम किया जा रहा है बहुत अच्छा कारिया है ये लोगों को जाज़त करने के लिए और हम निवरतन काने दाने के लिए अलग से स्यूता की गई है जिला निर्वाजन अधिकारी ने बताया कि दिव्यांगों को लेकर बूठ लेवल पर अलग से व्यवस्ताएं की जाएंगे प्रते बूठ पर दो वॉलेंटियर सुवेधा के लिए लगाए जाएंगे इसके आलावाद जो ल अधिक आने में असमर्थ हैं उनके लिए प्रते बीटरिंडिंग ऑफिसर को पांच पांच दिकल उपलग दगाए जाएंगे ताकि दिव्यांगों को बूठ तक लाने के व्यवस्ता की चाँ सके दिव्यांगों की लिए विशेस व्यस्ताइब इस बार हमने खी है उसके त अधिक आने जाने का कोई साधन नहीं है अध्वा उनको कटना ही नैसूस हो रही है उनको भी अडेटिवाइक किया गया है उन्हें लाने के लिए उन्हें पांच पांच वहिकल बत्तेक लेटरिंग ऑफिसर को उने दिये हैं तो उसकी मार्द्यां से मद्दान दिवस्त की अधिक लाने का भी प्रयास करेंगे विधान सभास चुनाविक प्रचार पूरे चर्म पर है सतावापसी के पर्यास में जुटी कॉंग्रेस हर वर्व से संपर्प साथ रही है विए पारिवापन लिए दुगा कालोने में कॉंग्रेस की चल्द सभा कुई एकर चाहां कॉं कॉंग्रेस दोनों की प्रत्याशी अपने कारे परताओं के साथ जन्ता के पीश में है अपनी चुनाविक परिणाम अपने पक्ष में करने के लिए पूरी ताक़ प्रचार चरम पर है कॉंग्रेस प्रत्याशी चौदरी विनोथ कुमार की जनसभा दुर्गा कलोनी में आपजन के बीच पहुँचे चौदरी विनोथ कुमा ने चेतर के विकास को लेकर अपनी प्रात्मिक दाएं भी गिनाए बारती जनताव पार्टी की सरकार फांग साल से हम लोगों ने देखे लिए चुपवजाओ बात करेंगे बात सुने परी सूनने की बात है जब 2,13 में बारती जनताव पार्टी के परत्यासी वोट मांगने के लिए और मोटी जी ने मन से बड़े लंबे लंबे भासन जनता में फैके लोगों को का 15 लाग रुपे काते में आजेंगे देश में बड़ा ब्रश्टाचार हो गया मायगाई की बड़ी मार हो गई तो मेरी माताएं, गैने, युवा साथी, सभी लोग उनके जासे लाएं विधान समा चुनावों के तैट राश्टी अधियक चुराहुल गांटी सहीत अश्रो कहलोग अस्चीन पाइलिट का दौरा चुनावी परिप्रेक्ष की नजर में खास देखा जा रहा है दौरे कुलेकर कॉमरेस कारेबरताओं में उन साहाथ देखते ही बन रहा है कॉमरेस कारेबरताओं में टाम बासार में कॉमरेस प्रैतियाशी के पक्ष में नारेबासी गष्टे हुई लोगों को अमन जिक्खिया कारेबरताओं में फीले चावल बांट लोगों को दिनसभा पहुशने के आप लेखे हर जन को मिले अधिकार और सन्मान अब बदलेगा राजस्तार कल के एक तारीक इस विशाल जनसभा के लिए आज अनमानगड टाउन के सभी कारेबरता बजार के अंदर सभी दुकानदारों से नागरीकों से हम फीले चावल बांट कर उनको वहाँ पर आने कार नियोता दे रही है एक दिसंबर को कॉंग्रेस के एक विशाल जनसभा को संभो दित करेंगे जिसको लेकर कारे करताओं के अंदर जोश और उत्सा है राहूल गांडी के अनमानगड दौरे को लेकर तयारियां भी जोशोर से चल रही है और अगर इनकी माने तो लगभग 50,000 से अधिक भीर को जुटाने का इसमें लक्षर रखा गया है बता देंगी राहूल गांडी के साथ साथ अशोग गहलोद, सचिन पाइलेट और पंजाब कॉंग्रिस कमिटी के सुनील जाखर भी मौजूद रहेंगे कांग्रिस पाल्टी की एक विशाल रैली अनमानगेट में होने जा रही है कलेक्टेट के सामने और समय रहेगा लगभग दुपेर में 12 बजे हमारे कांग्रिस अधिक्ष मानेनीय राहूल गांडी जी पूरव मुक्ष मंतरी अशोग गहलोज जी परदेश कांग्रिस कमीटी के अधियक्ष सचिन पाइलेट जी और पजाब परदेश कांग्रिस कमीटी के अधियक्ष सुनीर जखर जी वो सभा को सम्मुदित करेंगे एक विशाल सभा होने जा रही है कलेक्टेट के आगे सभी विवस्ते हैं पूरी हो गी हैं मंच मन के तयार है और सभी जो दर्शक दीरगा वो तयार है और मैं अफील करना चाहूँगा सभी मेले भाईयों से जो भी पेरो इस कारिक्रेंग को देख रहा है कि कल बारा बजे दोंगा कलेक्टेट के आगे आए और इस विशाल रैली क आए और गांदी जी के विचार कांग्रेंश पार्टी के रिताओं के विचार सुने और इस पार्टी को इस यादगार इस गैदरिंग को यादगार एक गैदरिंग बनाए हमारा टार्गेट है कम से कम 50,000 आदमी इस रहली में भाग लेंगे जिले से और बार से भी संगरिया प्ली मंगा वहां से भी लोग आएंगे गंगनर से भी आएंगे सादूल शेयर से भी आएंगे तो conservative एस चबट कम से कम 50,000 आदमी हो सकता है उससे जदा भी हो जाएं दुग कोटर तारच चंदवाटी का में उतरेगा और उसके बाद कलेक्टरेट विस्तित दर शहरा ग्राउन में वो जन सबा को संबोधित करेंगे करेंगे कि अउन्पूनिद चिरे अपुद मास, गूनी था गहाँ आने मापराम बनागीbaby अजल मापराम बनागी और फ़राथ गताई अजल मापराम बनागी मापराथ गताई श्रुप्राथ परफ़जिह आपसर दूछ पीछ में विर एसी महान बेटी का देश का गौडव जिनका पंचे कराते हैं मुझे बड़ी खुशी होनी है बड़ा दर्व मैसूस होता है कि आज हम सब के बीच में हैं विश्व के दूसरे नंगर की मिला जिनोंने पूरे विश्व गर में अपने नाम पर एक किर्टिवान इसदा भी तर रखा है इननस वर्ल्ड बुग में अपना नाम जिनका प्रच है भारी प्रच के साड़े साथ तंका उसको खीचने का खीचने का खीटी मां जिनोंने अपने नाम प्रच करवा रखा है ऐसी गहन अमारे भारत की दौरव देश की प्रतम महिया सक्ति सालिप महिया गैज राग अश सकती है और सिर्फ एंगी एक इनकी इचा शकती है कि भारती जन्ता पार्टी की सब्गार राजस्पान और राजस्पान में बने तो हम तो में उसी विष्ठा उसी समर्पन से पूरा अपने विदाव जुट जाना में महोट दिन गम शें है अभी तो पूरी पूरी पूरा देश में बुलेट कर रही है अभी राजस्पान में 20 तारिक वागर में शुरू ही है 3,400 किलोमेंटर का पूरी आत्रा है जाहिपूर में सेकंड किसमर को समापन है कहो दिल से मोदी जी फिर से नारा लेके हमें आत्रा कर लिए तो हमारा आजशा अभिला शाय की 2011 में इसके लिए आत्रा कर चुके हैं और यह बारतिये जनता पारटी के परचार के लिए आए हैं मोती जी का घर जगर जाकर के यह परचार कर रहे हैं और युवा महिला दुआरा और युवा किया गया है और आज इन्हों नहीं है अपने पूरे जोस से और जजबे से और जुनून के साथ एव तरक को यह आख हिंचा है और भारतिये जनता पारटी को यह सल्देश दिया है कि महिलाएं भी किसी सरह से गुरूशों से कम नहीं है इसे लिए बैन आज मंदा जी मारे पीच में आई थी तो हम लोगों ने युवा मोर्चा और महिला मोर्चा ने तया दिल से इनका अर्थिक नभी नंगर और सुवागत किया कहते हैं कि हर एक सकसेस्फुल इंसान के बीचे एक औरत का हाथ होता है चुनावी मौसम हैं तो बात भी चुनावकी करेंगे सभी प्रत्याश्य अपनी धरम पत्नियों के साथ अपने धरम पत्नियों को सभी ने चुनाव प्रसार में लगाया हुआ है हर कोई अपने-पने मुद्दे के साथ जनता के सामने है जहां बीजेपी विकास के मुद्दे को लेके सामने जा रही है कॉंग्रेस के पास में महंगाई और सिक्षा जैसे कई मुद्दों की भरमार है बीजेपी को घेरने के लिए और आज हम इनी प्रत्याशियों में से एक चौधरी विनोत की धरम पत्नी विजेया चौधरी जी हमारे साथ मुझूद है उनसे बात करेंगे क्योंकि अक्सर उनको कई चुनावी जन्च सवाएं करते वे देखा गया है लोगों से वोट मांगते वे देखा गया है जानेंगे उनसे कि क्या है उनके चुनावी मुद्दे और किस तरह का रिस्पॉंस उनको मिल रहा है जन्च से सबसे पहले विजेया जी आपको बहुत बहुत स्वागत है इसकाई चौनल में धन्यवाद मैड़म आपसे जाना चाहेंगे कि जैसे कि आप वोट मागने जा रहे हैं तो आपके मुद्दे क्या है किन मुद्दों को लेकर आप जन्ता के सामने जा रहे हैं इस बार एक तो ये कि भाजपा ने काया कि बेटी बचाओ बेटी बेटी बढ़ाओ सबसे पहले कि ही जो हनुमान गड़ की शेतर है मैलाओं के लिए बच्चियों के लिए शिक्षा में पिछड़ा हुआ है यहां के इतने बड़े नेता होते हुए डॉक्टर होते हुए हनुमान की जन्ता को आशा थी कि यहां कोई एक एजुकेशन इंसिचूट खोली जाएगी पर नेराशा ही हाथ लगी दूसरा मुद्धा यह एक नोट बन दी महलाओं माताओं ने पैसा पैसा तिनका तिनका जोड के पैसा रखा था उनका सब उपन हो गया और जो उने जोड़ा था वो उनसे चीना गया तो अब वो असहाई मैसूस कर रही है आप वोट मांगने जा रही है लोगों को कन्वेंस करने जा रही है किस तरह का लोगों का रिस्पॉंस मिल रहा है क्योंकि पांच सालों में पांच साल पहले और अब आप पांच साल बाद जब दुबारा जा रहे हैं लोगों के सामने तो किस तरह की रियाक्शन आपको मिल रहीं देखो हमेशा प्राकृतिक का नियम है कि जैसे जैसे समय की प्रवितन होता है आशाएं बढ़ जाती है और समय के साथ में आशाएं बढ़ने से आखशाएं भी बढ़ जाती है वो सारी मांगे तो पूरी नहीं हो सकती हर वादे करते हैं हर वादे कई अधूरे रह जात सरकार जो बनती है वही आती है अपना नाम बनाने के लिए दूसरे नाम मिटाने में लग जाती है काम नेक हों वादे अनेक और वादों को और नहीं कर पाती है आपको क्या लगता है कि बुड़ा पेंशन और जो कांगरिस के राज में 35 किलो कनक मिलती थी इस वीजीवे सरकार के आने से 5 किलो कनक मिल रही है युवाओं को नोकरी नहीं मिल रही जो कि पड़े हुए है जब उनकी सेलेक्शन हो जाती है तो वो कहते हैं जै इस इंसिचूर की मानिता नहीं है तो पिल्कुल जैसे कि आपने थोड़े देर पहले बोला था कि शिक्षा एजुकेशन के चेटर में हनुमानगर में बहुत जादा लड़कियों के लिए बहुत जादा कुछ नहीं हुआ है तो युवाओं के लिए मैडम यहां पे कुछ फिलहाल भी कोई रोजगार का कोई ऐस बनाया था पर आई सरकार ने जाती सबसे पहले स्विर्निंग मिल बंद कर दी उससे कितने बेर बेरुज़ज़ार हो गए और नवजवानों का होसला ही तूट गया कि जो सरकार नीती और नीती से चलती है दूसरे सरकार आती है उसका कारेकाल समापत होते ही उसकी जो योज मुखेरम नदभार्शी हैं पॉलिटिकली कैसे हैं आपके पती परस्नली मेरे पती बहुत ओनेस्ट है बहुत मदरू भार्शी है और सब को मान समान देते हैं चाहे कोई भी काम वाला आए काम होना ना होना ये कानून के हाथ में पर उनका प्रयास जारी रहता है कि जो मेरे प बोला अभी थोड़ी देर पहले कि महगाई भी बड़ी है बीजिपी के राज में तो आप क्या चाहेंगी कि अगर चौदरी विनोजी जीत जाते हैं तो हाउस वाइफ महिलाओं के लिए हनुमानगर में क्या खास आपक करेंगी महिलाएं सबसे ज़्यादा दुखी हैं गै का काम है बोजन खुलाना और घर को चलाना घर चलाना अतिक कठिन हो गया है विजय जी आप मेरे खिया से एकॉनमिक्स की स्टूडेंस रह चुकी हैं तो आपको क्या लगता है कि हमको अपने इस तर पर कुछ इंफुलेंस को कम करने के लिए कुछ उपाय करने चाहिए पैदा हो गई है कि जिससे वो मजबूर हो जाता है कि भी मैं करनी पाता असाय हो जाता है समाज में इतनी दुश्टा इतनी करप्शन इतना बढ़ गया है नशा बढ़ गया है कि वो करने में असाय हो जाता है उसका दिल तूट जाता है क्योंकि उसका शरीर साथ नहीं देत जब श्रीर साथ नहीं देता तो मन गिर जाता है, मन जब गिर जाता है तो वो होंसले से खड़ा नहीं हो पाता, तो मैं सबसे पहले ये चाहती हूं कि नशा कम हो, नोजवानों को रुज़गार मिले, बेहनाओं को मेंगाई कम हो, तो उनका जीवन वो परिवार में कुशाली ला सके, बिलकुल विजय जी जैसे कि आप सब महिलाएं, सबी प्रत्याशियों की जो जितनी भी धरमपत्या मुझे लगता है, हर कोई चुनावी मैदान में, मुझे लगभग लगभग हर एक के पूरी-पूरी फैमिली चुनावी मैदान में हैं, लोगों को रिजहाने के जानता आपको कितना सपोर्ट दे रही है इस बार? में एक खास्यत है कि वो अपनी तरफ ज़्यादा खींसती है, इसलिए मैं भी चाहती हूँ कि नागरी को आप अच्छे रहो, अच्छे को चुनो, अच्छे आपके काम आएं, ये नाम मिटाने के लिए नहीं होते, ये नाम लगाने के लिए होते हैं, क्या हो गया? अगर व लुजवानों को रुजवानों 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 को रुजवानो है आप उसको सोच समझ के सवारने के लिए सजाने के लिए आप अपने उजुल वविशे की तस्वीर अपने बच्चों में देखो क्या लगता है इस बार तो जो रूठे वे हैं वो मन गए हैं पार्टी में कई कारेगरता बीजेपी के भी कॉंग्रेस में शामिल हुए हैं जैसे कि अभी आप देखी रहे हैं कई सारे लोगों ने कॉंग्रेस को जॉइन किया है क्या लग रहा है अंदर या अंदर कहीं न कहीं जीत सुनिश्चित है नहीं यह तो कोई भी पहल में जनता के हाथ में वो तो जनता फैंसला करेगी कि किसको जिताना है किसको हराना है यह तो मैं नहीं बता सकती है आपको अब जैजी हनुमानगर का एक ट्रेंड रहा है कि एक एक साल में सरकार बदलती है पांच साल पहले अगर कॉंग्रेस रहे तो फिर पांच साल बाद बीजीपी आती है फिर कॉंग्रेस आती है ऐसा क्यों है क्यों लोगों के ऐसी मान सकता है यहां पर कि एक बार बीजीपी एक बार कॉंग्रेस जितने काम होते सारे तो वादे निभाए नहीं जा सकते जिसके काम उदूरे रह जाते हैं वो दूसरे साइट पे चले जाते हैं ज तरह इसा जोश है आपके कार्यकरताओं में और कल जैसे राहुल गांदी की रैली भी है हनुमानगर में राहुल गांदी चुनाव पर चार के लिए आए हैं पिछले दिनो राजस्तान में पूरी जन सभाएं कर रहे हैं तो क्या लग रहा है कि हनुमानगर के लोगों में कितन है सब लोगों में उत्सा है क्यूंकि वो हनुमानगर पहले बार पधार रहे हैं उनके पधारने पर हमारे देश के लिए जिसनों पर बार कि कर्भcede कि यह उस वंस्पसे पेदा हुए हैं तो सब suppress hasowed है कि हमारे जो देश के लिए कुरबान हुए हैं चोटी सी हुमर एन रजीव गांदी को भून दिया गया था तो शायद हम उनकी आगमन पे उनका स्वागत करें तो उनको भी थोड़ी सुस्तामना मिले बहुत बहुत शुक्रिया विजया जी हमसे बात करने के लिए तो ये थी विजया चौधरी जो लगबग पूरी तरह से आशवस्त है अपने कारेकरताओं को लेकर पूरा उत्सा है उनमें कर राहूल गांदी की रेली को लेकर भी पूरा उत्सा है और अपने चुनाब प्रच सब्सक्राइब होने वाले हम मौका आप देखते रहे हैं स्काइच चानल मैं सपना नेगी केमरमें सुनील के साथ सब्सक्राइब और नहीं देखते रहे हैं दिनकार के खबरें पेबी हैपी मॉडर्न पीजी कॉलेज अ ब्रैंड फॉर क्वालिटी एजुकेशन स्टूडेंट्स के केरियर को ध्यान में रखते हुए विभिन प्रकार के कोर्सिस करवाए जाते हैं जैसे BSC, BCOM, BCA, BA, MSE Chemistry, Physics, Botany, Zology, Mathematics, Computer Science, MCOM, ABSD, MA Geography, Sociology, Punjabi महा विध्याले स्टाफ की कड़ी महनत से गत 6 वर्षों के परिक्षय परिनाम में 145 विध्यार्थियों ने महराजा गंगा सिंग विश्व विध्याले की वरियता सुची में स्थान प्रापर एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है महा विध्याले कॉर्परेट वर्ड को ध्यान में रखते हुए समय समय पर विध्यार्थियों के लिए केरियर गाइडेंस सैमिनार आयोजित करवाता है महा विध्याले में सभी प्रायोगिक विश्यों की सूसर्जित लेबुरिटरीज, प्लेग्राउंड तथा ट्रांसपोर्ट आदी की सुविधाएं उपलब्ध है अपने चुनाविक प्रचार के लिए भाचपा तिनार वोटों को रिशाने पड़ती हुई है और इसी कड़ी में भाचपा के डप्राम्टर दाव ने टाउन की ठानमंडी में चंसभा के और पारटी के हाँ में बोट कि आप रेके अपने संभोधर में डप्राम्टर दाव ने कहा कि लोग जाथी या ज़ारों के आधार पर बोट ना दें विल्के विकास के अधार पर उते हैं चालिस बचास साथ से वोर पे उन्होंने राज किया लेकिन अवोर की हालात बत्त बत्त कर दी गई धरंट्रीड है पंजाब में जितने वाइले किये इस कांवरेस पार्टी ने आज तक एक दी वाइदा फुराने किया मेरे साथ से बहुत है तो मैं अकिला बेटा बेटा हंसरा था और मेरे मद में क्या भी कोई सामने से देख रहा हुए तो क्या सुच्छे कर या किला ही हसरा बेटा इमानदारी से वा क्या है कि आपका पंजाब तो पंजाब येक है तो हमारे यहां पर पांच साल में एक ऐसा दिन आता है कि उस दिन अनमान के टहर वो पंजाब बढ़ जाते है मतलब रसे तो इसाल से तो बड़ी चल्म की बारते है जेसी नोमिनेशन होता है ना इसका महां से पंजाब की गाड़ियां तंडियां लगी भी तो इतना पता है निए स्टीकर भी आपने अपने अबोर के और नेता का लगे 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 कोई मेरे जैसा बोलाते है के भी गाड़ी है कोई देखता दी है तो थोड़ी कट्वे मी रच्वे लगा करके वो गट्वे मी दूर करते है अब हाग मेरे को यह बता हो कि जब शुरू में जब शुरू आप शुरू आती बहिमानी से कर रहे हो तो आगे जांके क्या लिया दो हो गट्वे मार्क प्रत्याशी रगुवीर वर्मा ने टाहूं घानमंडी में आमजन से मुखादिप होई जन्सभा के दोरा अनुमने कॉंग्रेस और भाष्पा पर्टी के प्राहार किये सत्ता मेरी भाष्पा सरकाल को मदूर वीरोजी का राटिया इस सबसे पर्मार को प्रत्याशी ड्रगुवीर वर्मा को केलों से तो लगया रख्वीर वर्मा को केलों से तो लगया के कारे करम में चुनाव के कारे करम में आया है और यह अपील गे सागे की साथ तारिक ने जिका चुनाव वो ला रहे है आज चुनाव मैं बारत की कमनिष्ट पार्टी माक्सवादी की तरफ हूँ मैंने अमई द्रफ मनाय वह है तोड़ा गला ठीक होनी है के दिन उलाग रहा है अभी लारली बात करी में आपने के ओवियो कि देख लेया है तो लुट ठीक होनी है लेकर कोनी जब जी मैं पूछ यह कही जिनन है के वोट क्यों कोनी आया वोट कों दिया रहापन है जो तहां बतायों कहीं बेल लिया खासबां बताया दूँँँँँँगा, मोती जी आया, में जर मोती तुनी बनना मैं, तो बै बड़े के गया, क्या मारी सरकार आगी नी, तो थारे खाता में 15-15 लाग रिप्य देश्या, जब बै के में 204 यार काम रिडंग के फरक पड़े विशाल आमसभा वे रैली में मुख्य वक्ता मांपा की पुर्वसांसर, पुरिक ब्यूरो सरसे, कामेड सुभाश्यनी, पुर्ववविधार हित्रा मेनिवाल, कामेड बलवान पुनिया, सहित्यकर विलोग स्वामे आगी थे मापनेताओं इनोहर विदांसवाज शेत्र की किसामन मसूर, वियवारिक, विद्यार्थी और तमाम शेत्र वास्यों से जादा से जादा संख्या में हर समय हरकडि संखर्ष करने वाले मेता मंगे चौरवे के पक्ष में वोट की अपड़े थे अपना परतिनी दी कॉम्निस पार्टी मार्क्सवादी के उमीदवार के समर्थन में, मंगेश चौरवे के समर्थन में ये बहुत बड़ी आमसभा हो रही है और ये सिर्फ नोहर में ही इस तरह का हम लोगों को मतलब एक आधी के रूप में समर्थन लाल जंडे के लिए नहीं दिखाई दे रहा है पूरे राजस्थान में लोग ये जो अदला बदली की सरकारे हैं जिन्नों ने पिछले पचास साल से राज किया है और राजस्थान के जनता कि समस्याँ का हल करना तो बल्कुल दूर उनकी समस्याँ को बढ़ाने का काम किया है आज लोग इन दोनों से काफी परिशान और तंग आ चुके हैं मैं एक ही आंकड़ा बताऊंगी कि आज राजिस्तान पूरे हिंदुस्तान में नवजाज शिशूओं की मौत के दर में सबसे उचा है मतलब सबसे ज़्यादा नवजाज शिशूओं पैदा होने के बाद राजिस्तान के अंदर मर जाते हैं तो ये बात हमको बताती है कि हमारी महिलाओं के स्वास का क्या हाल है कुपोशन का क्या हाल है ये सतर साल की आजादी का नतीचा है गुरुतेग बहादर स्कूल में स्पोर्ट्स मीट का मतलब साफ है मीट का उदेश है बच्चों का शारेरिक और मान से एक्षिकास करना मोबाईल की दुनिया से दूर रख कर खेल कूट से जूरना दो दिवसे आईजन में फ्रॉग रेस, स्पून रेस, ट्रॉफी रेस, सहित कबर्डी, खोखो, आधिक ही तरह के गेम्स करवाएगे आज गुरुतेग बहादर पबलिक स्कूल के बच्चों का स्पोर्ट्स मीट रखी गी है दो दिवसे स्पोर्ट्स मीट है इससे हमारा उदेशय ही है कि बच्चों में खेल की बावना विक्सित की जाए बच्चे मुबाइल की दुनिया को छोड़ कर फिजिकली इंटर्टेन्मेंट करें जैसे कि शारिरिक और मानसिक दोनों विकास होते हैं इससे इसमें हमने चोटे बच्चों के विविन परकार की रेशिज प्रोग रेश, स्कून रेश, काउंटिंग रेश, टॉफी रेश आदी रखी हैं और बड़े बच्चों के सभी गेम्स रखे हैं जो कबड़ी, खोखो, बैडमिंटन, क्रिकेट आदी सब गेम रखे हैं ताकि बच्चे खूब इंज्वाए कर सके और खेलों की वावना से जुड़के खेल के अंदर आगे बढ़ सके हमारे विजासबा चुनाओं में मतारां को जावब करें और बदान प्रिशित बढ़ा है, इसके ताहर करी तरह के आख्यान चला जा रहे हैं, आउर में से एक है, वोट की रुप क्या तरह, इसमें स्कुरी बच्चों के महत्म से लोगों को जावब किया जाता है, इसके साथ ही जिला निवाचन अदिकारी दिनेशन दे जैन के खास परियास हर दिन, वोट्रों क को जावब करने के लिए एक केरी केचर निकाला जाता है, जिसमें लोगों से मर्दान के लिए कार्टूनों और स्लोगन के जरीए अपिल के जाती हैं, तो चलिए आपको भी दिखाते हैं क्या है आज का केरी केचर ट्रहों के पिन, वोट्गे जैसे लादे सामा को रघून के एर दोना देखी हैं, समाछा प्हे हैं, पार नात्ष हैं